कमाल चौक के पास लश्करी बाग में श्वान घुमाने की बात पर हुए विवाद में दो आरोपियों ने एक सेवानिवृत्त कर्मचारी पर शस्त्र से हमला कर दिया। घायल सुरेश गजबी न्यू खदान प्लॉट नंबर 777 बी लश्करी बाग निवासी को बचाने दौड़ी उनकी पत्नी और बेटी भी जख्मी हो गई। घटना के बाद मामला पांचपावली पुलिस थाने पहुंचा। पुलिस सूत्रों के अनुसार सुरेश गत 21 फरवरी को सुबह करीब 11 बजे मांडल गांव गए थे। रात करीब 9 बजे घर लौटे। तब उनकी पत्नी चेतना ने उन्हें बताया कि घर के सामने रहने वाले रवि गायकवाड़ ने श्वान घुमाते समय शाम साढ़े छह बजे गाली गलौज की थी। 22 फरवरी को सुबह करीब साढ़े नौ बजे सुरेश दूध लेने जा रहे थे। इस दौरान रवि का बेटा श्रेयस ने उन्हें रोका। श्रेयस और उसके भाई अभिषेक ने गाली गलौज कर धमकाया। इस बीच सुरेश की पत्नी विवाद छिड़ाने पहुंची तो उसके साथ भी श्रेयस, रवि और अभिषेक ने अभद्रता की। उसके बाद शिकायत मिलने पर पुलिस ने एनसी का मामला दर्ज किया। 23 फरवरी को सुरेश दोपहर में दो बजकर पैंतालीस मिनट के दरमियान पत्नी व बेटी के साथ आरटीओ कार्यालय से घर पहुंचे। उनकी बेटे की सहेली भी उनके साथ थी। दोपहिया वाहन पार्क करते समय श्रेयस अपने मित्र के साथ शस्त्र लेकर पहुंचा और हमला कर दिया, जिससे सुरेश जख्मी हो गया। सुरेश की बड़ी बेटी के अनुसार बीच बचाव करते समय उसकी छोटी बहन और मां भी चोटिल हो गई।
पाचपावली पोलीस स्टेशन हद्दीमध्ये लष्करी बाग गली नंबर सहा येथे फिर्यादी सौ चेतना सुरेश गजभिये या राहावयास आहेत त्यांच्या पती आणि मुलीसह. त्यांच्या घरासमोर यातील आरोपी राहतात. त्यांचा आणि त्यांचा कुत्रा माझ्या घरात तुमचा कुत्रा माझ्या घराजवळ घाण करतो या कारणावरून काल वाद झाला आणि त्या वादाचं पर्यवसान मारहाणीत होऊन यातील जे दोन आरोपी आहेत त्यांनी या त्या फिर्यादीच्या पतीस आणि फिर्यादीसुद्धा तलवारीने मारहाण केलेली आहे. फिर्यादीच्या पतीच्या हाताला गंभीर दुखापत झालेली असल्याने आम्ही आरोपी विरुद्ध कलम तीनशे सव्वीस तीनशे चोवीस तीनशे तेवीस चौतीस भादवीनुसार गुन्हा दाखल केलेला आहे. यातील दोन्हीही आरोपी म्हणजे ते पकडल्यानंतर त्यांना असं माहिती माहिती आम्हाला समजली की ते दोघेही विधी संघर्षग्रस्त बालक आहेत. त्यांना ताब्यात घेतलेला आहे. सदर गुन्ह्याचा तपास पोलीस उपनिरीक्षक राऊत करत आहेत. अर्जुन राऊत करत आहेत. आणि नेमकं त्यांचा अजून काय वाद होता का याबद्दल आम्ही तपास करीत आहोत.
बता दें कि घायल फिलहाल अस्पताल में है। उसके अस्पताल से आने के बाद आगे की कार्रवाई की जाएगी। वहीं इस मामले की जांच जारी है। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ दिशा हटवार, BCN news nagpur.